आज हमने बनाया है गर्मा गर्म ब्रेड पिज़्ज़ा, जो खाने में बहुत ही टेस्टी है। इसे कुछ चीज़ों से हम बना सकते हैं। ब्रेड तो हम अक्सर घर में रखते हैं। इसे कुछ ब्रेड से, कुछ सब्जियों से हम आराम से आसानी से बना सकते हैं। बहुत कम टाइम में ये ब्रेड पिज़्ज़ा बन के तैयार हो जाता है। Namaste Doston, INDIAN RASOI MEIN AAPKA HARDIK SWAGAT HAI. दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमने छोटे साइज़ को शिमला मिर्च को इस तरह से मोटे मोटे पीसेस में लंबे लंबे साइज़ में कट कर लिया है। उसी तरह हमने प्याज को भी कट कर लिया है। साथ में हमने red chilli sauce one teaspoon, four teaspoon टमाटर सॉस हमने लिया है, चार ब्रेड के स्लाइस लिए हैं, साथ में हमने चीज़ लिया है। इन्हीं सब चीज़ों से बनाएंगे ब्रेड पिज़्ज़ा। तो पहले इन सब्जियों को थोड़ा सा हम भून लेंगे। तो कढ़ाई हमने रखा है गैस पे, चलते हैं सब्जियों को थोड़ा भून लेते हैं। कढ़ाई में हम डाल देते हैं एक चम्मच बटर। डाल के इसे हम कढ़ाई में फैला लेंगे। बिल्कुल गैस का फ्लेम हम बिल्कुल स्लो रखेंगे, हमें तेज़ आंच पे सब्जियों को नहीं भुनना है। बटर हम कढ़ाई में फैला देंगे और हमने देखिए फैला दिया है। इसमें शिमला मिर्च और प्याज को डाल देंगे। गैस का फ्लेम हम लो टू मीडियम रखेंगे। इन्हें हल्के आंचों पे हल्का हल्का हल्के आंचों पे इन्हें अच्छे से पका लेंगे ताकि इनका कच्चापन निकल जाए। और देखिए सब्ज़ी हमारी कितनी अच्छे से पक गई है, बस इतना ही पकाना है। अब इसमें हम one teaspoon red chilli sauce डाल देंगे, वन टीस्पून टमाटर सॉस डाल देंगे। हल्का सा हम इसमें थोड़ा सा बिल्कुल नमक डालेंगे। सबको डाल के मिक्स कर लेते हैं। अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं। अभी चलते हैं ब्रेड की तरफ। इसी पैन में हम ब्रेड को भी सेक लेंगे। तो पैन को हमने साफ़ कर दिया है। इसी में हम डाल देंगे वन टीस्पून बटर। डाल के फैला देते हैं पैन को। गैस का फ्लेम बिल्कुल हम स्लो रखेंगे। अब ब्रेड को डाल के हम हल्का हल्का इन्हें टोस्ट कर लेंगे। ज़्यादा हमें इन्हें नहीं सेकना है, हल्का हल्का सेकना है। इस तरह से हमें ब्रेड को सेक लेना है उलटते पलटते। तो देखिए हमने ब्रेड को सेक लिया है। बाकी दो ब्रेड भी हम इसी तरह से सेक लेंगे। और देखिए ब्रेड को हमने सेक लिया है, हमने इसे चॉपिंग बोर्ड पे रख दिया है। ब्रेड पे हम टमाटर सॉस लगा देते हैं। अच्छे से हम टमाटर सॉस लगाएंगे एक परत पे, दोनों परत पे नहीं लगाना है। अब जो हमने सब्जी को इस पे सब्जी डाल के फैला देते हैं। सब्जी को हमने पहले ही हल्का पका लिया है। इस तरह से प्याज और शिमला मिर्च को जो हमने पका के रखा उसे हम फैला देंगे अपने ब्रेड पे। सब्जी फैलाने के बाद इस पे हम ग्रेट किए हुए चीज़ डाल देते हैं। चीज़ डालने के बाद ऊपर से और थोड़ी सी हम सब्जी को डाल देते हैं, जो शिमला मिर्च प्याज है उनको डाल देते हैं। और थोड़ा सा और हम इसमें चीज़ डाल देंगे। ऊपर से हम दूसरे ब्रेड के स्लाइस को रख देंगे। इसी तरह दूसरे ब्रेड को भी हम तैयार कर लेते हैं।
दूसरे ब्रेड को भी हम उसी तरह से टमाटो सॉस लगाएंगे, सब्जी डालेंगे, ऊपर से हम चीज़ डाल देंगे, फिर थोड़ी सी सब्जी और थोड़ा सा चीज़ डाल के और दूसरे ब्रेड का परत हम रख देंगे। अब इन्हें हमें सीखना है। सीखने के लिए हम कढ़ाई रख दिए हैं गर्म होने के लिए। जिस कढ़ाई में हमने ब्रेड को सेका था उसी में हम इसे सेक लेंगे। तो इसमें हम बटर नहीं डालेंगे, हमें बिल्कुल स्लो आंच पे इसी तरह से सेकना है। इसे हम ढक्कन से ढक देंगे दो मिनट के लिए। दो मिनट में ये हमारा ब्रेड बिल्कुल अच्छे से सिक जाएंगे। दो मिनट हो गए हैं, देख लेते हैं ब्रेड को। तो देखिए ब्रेड हमारा एक साइड से बिल्कुल अच्छे से सिक गया है। अब इन्हें हम पलट देते हैं ताकि दूसरे तरफ भी इन्हें अच्छे से सिक जाए। इस तरह से पलट के या फिर से हम ढक्कन लगा देंगे ताकि इधर भी ये अच्छे से सिक जाए। दो मिनट के लिए ढक्कन लगा के ढक देते हैं। दो मिनट हो गए, देख लेते हैं। और देखिए देखने में कितने अच्छे दिख रहे हैं, बिल्कुल करारी है। ब्रेड पिज़्ज़ा हमारा बनके रेडी हो गया। और देख सकते हैं आप कितने करारी हमारा ब्रेड पिज़्ज़ा बनके तैयार हुआ है। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। चलिए इसे आप हम कट करके दिखाते हैं। तो हमने लिया है चाकू, इसी से मैं काट रही हूँ। अगर आपके पास पिज़्ज़ा कटर है तो उसे भी कट कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने कट कर दिया और देखिए कितने टेस्टी हमारे ब्रेड पिज़्ज़ा बन के रेडी हो गया है। देख रहे हैं ना, इस तरह का हमारा ब्रेड पिज़्ज़ा बन के तैयार हुआ है। तो दोस्तों अगर ब्रेड पिज़्ज़ा का वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आपके पास घर में तरह तरह की सब्जी है तो उसे भी डाल के आप इस तरह से ब्रेड पिज़्ज़ा बना सकते हैं। ब्रेड हम अक्सर घर में ला के रखते हैं।
कितने प्रकार की डिश बनाते हैं, इस तरह से भी एक डिश हम बना के खा सकते हैं और बच्चों को खिला सकते हैं। ऐसे डिश खा के बच्चे काफ़ी खुश होते हैं। छोटी छोटी भूख के लिए बहुत ही परफेक्ट आपका एक डिश तैयार हो जाता है। इस तरह से बच्चे खा के खुश हो जाते हैं।
वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर कीजिए। चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।